जिसे आपने दिल से चाहा हो, उससे जब रिष्टा तूट जाता है, तो उबर पाना मुस्किल हो जाता है। अगर आप भी इसी दर्ट से गुजर रहे हैं, तो ये रियल लाइफ स्टोरिज आपको जिंदगी में आगे बढ़ते रहने के लिए प्रेरित करती रहेंगे। उसकीलों का सामना करते हुए भी अपने रिलेशन्सिप को संभालने वा सहेज कर रखने की पूरी कोशिस करता है। हलांकि कभी-कभी हालात ऐसे बन जाते हैं, जिसमें सिवाय ब्रेक अप करने के कोई और रास्ता ही नहीं रह जाता। यासा जब होता है, तो वैक्ती भी पूरी तरह से तूट कर रह जाता है। लेकिन क्या इसे ही अपनी खुसी का अंत मान लिया जाए? बिल्कुल नहीं। माना कि इस दर्ड से उबर पाना आसान नहीं होगा। पर ये मान लेना कि ब्रेक अप के बाद जिन्दिगी में कुछ नहीं बचा, बिल्कुल भी सही नहीं है। आज हम आपको कुछ ऐसी ही रियल लाइफ स्टोरी से रूबरू कर रहेंगे। मुझे मेरा ब्रेक अप अच्छे से याद है। मैं उस दोरान प्रेल्थ क्लास में था और मेरी रिलेशनसिप को दो साल हो चुके थें। मैं उसके काफी करीब था जिस वजह से मेरी अपने दोस्तों और अपने परिवार तक से दूरी बनने लगी थे। एक दिन अचानक मुझे पता चला कि मेरी पार्टनर मेरे साथ ही किसी और के साथ भी रिष्टे में है। बचपने ने मेरी आँखों पर पट्टी बांध रखी थे। जिस वजह से मैं उसकी हरकतों को नोटिस नहीं कर पाया। मैंने जब उसे रंगे हाथ पकड़ा तो मेरे पैरो तले जमीन ही खिसक गई। मैं सुनने पड़े गया और मेरी आँखों से आशूर आने लगे। मुझे ऐसा लगा जैसे मेरी जिन्दगी यहीं खदम हो गए। इसने मुझ पर ऐसा असर डाला कि बोर्ड एकजाम में भी मेरी अच्छे नमबर्स नहीं आ सके। इस ब्रेकप ने मेरी जिन्दगी को जैसे पूरा ही बदल दिया। मैंने एहसास किया कि जिन्दगी में दोस्त और परिवार का साथ होना कितना महत्वपुर्ण है। साथ ही मुझे समझ आया कि किसी दूसरे इंसान की वजह से आपको अपने भविशे पर आच नहीं आने देनी चाहिए। मैंने खुद पर काम करना चालू किया और खुद को उन सारी चीजों से दूर किया जिससे मुझे उसकी याद आ सकती थे। अपनी दोस्तों और परिवार वालों को समय दिया, महनत करके अपनी गलतियों को सुधारा और खुद से वादा किया कि फिर कभी मैं ऐसी बचकानी हरकत नहीं करूँगा, सैयम करूँगा। ब्रेक अप का असली मतलब दिल तूटना होता है और दिल तूटने की वज़ा सिर्फ धोखा देना नहीं होता, मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था, अगर आप एक सहर में होते हैं तो रिष्टे को संभालना आसान होता है, वही एक देश में अलग अलग सहरों में रहें त वो चाहकर भी आपसे मिल न पाए, उस इस्तिती में रिष्टा बरकरार रखना नमुम्किम जैसा होने लगता है, मेरे बॉइफ्रेंड को अपनी आगे की पढ़ाई के लिए दूसरे देश जाना पड़ा, जिसके कारण हमने ये रिष्टा तोड़ दिया, भले ही दोनों की रजामंदी से ये हुआ, मगर इससे दुखी हम दोनों थें, मुझ पर इसका गहरा असर हुआ, और मैंने सराब का सहारा लेना चालू कर दिया, इसने मेरी हेल्थ पर असर डाला, और मेरा काम पर ध्यान लगना भी बंद हो गया, इस सब के बीच मुझे खुद से घ्रीना हो फिर मैंने जिन्दगी में कुछ नया करने का सोचा, फिर मेरी जिन्दगी में एक नए इनसान की एंट्री हुई, जिसने मुझे पूरी तरह बदल दिया, उसने मुझे समझाया कि अगर हमारी जिन्दगी से कोई इनसान जाता है, तो इसका मतलब ये नहीं कि प्यार के पूरी तरह बंद कर दिये जाएं, आप हमेशा नई सुरुवात कर सकते हैं, नई दोस्त बनाना, नई रिष्टे बनाना, खुद की जिन्दगी को खुल कर जीना और सीखते रहना ये सब बहुत आसान है, आप बस कदम उठाने से घबरा रहे हैं, एक बार कदम उठा कर तो देशिये और फिर आपको लगेगा की जिन्दगी कितनी मजदार है,